हेलो दोस्तों, एक बार फिर से मैं अपने चैनल पर एक नई वीडियो के साथ। इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं कि अगर आप चेक करना चाहते हैं कि आप अपने aadhaar card में नाम कितनी बार चेंज कर सकते हैं या date of birth कितनी बार चेंज कर सकते हैं या चेंज नहीं कर सकते हैं, तो आप अपने आधार नंबर के थ्रू बाई ओटीपी डाल के ये चेक कर सकते हैं कि आप अपने date of birth को, नाम को कितनी बार चेक कर सकते हैं या चेक नहीं कर सकते। वो आपको लिस्ट में नंबर के थ्रू शो कर जाएगा। तो सबसे पहले आपको अपना आधार नंबर डालने के बाद, लॉगिन करने के बाद आपके पास ये पेज खुलेगा। इस पेज को खुलने के बाद देखिए यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है name अपडेट लेफ्ट वन, यानी कि मैं नाम एक बार चेंज कर सकता हूँ। Date of birth update one, यानी कि मैं date of birth भी एक बार चेंज कर सकता हूँ। और जेंडर यानी कि फीमेल मेल का अगर आपका कुछ इशू आ रहा है तो उसको भी आप चेंज कर सकते हैं वन टाइम। बट address का ऐसा कोई इशू नहीं है कि आपका एक बार या दो बार, आप चाहे जितनी बार रिक्वायरमेंट आती है आपको address की, तो आप उतनी बार अपने address को चेंज कर सकते हैं aadhaar card में by document through, valid document के थ्रू। तो इस तरीके से आप लॉगिन करने के बाद अपने aadhaar card का स्टेटस, करेक्शन स्टेटस जान सकते हैं कि आप किस चीज़ को कितनी बार चेंज कर सकते हैं। तो इसलिए अगर आप इस चीज़ को चेंज करते हैं तो सोच समझ के करें, क्योंकि आप एक ही बार चेंज कर सकते हैं, उसके बाद आप दोबारा अगर चाहेंगे चेंज करना तो वो फिर चेंज नहीं होगा, क्योंकि जो aadhaar card की न्यू गाइडलाइंस आई है वो उन्होंने उस पर बैन लगा रखा है और वन टाइम आपको ठीक करने का चांस दे रखा है। तो इसलिए आप मेरी वीडियो को देखने के बाद समझें कि जब कभी भी आप कुछ चेंज करें तो एक ही बार कर सकते हैं, उससे ज़्यादा आप नहीं कर सकते। आपको काफ़ी दिक्कतें परेशानी आ सकती हैं आप अगर ऐसे aadhaar card से कुछ बिना सोचे समझे अगर चेंज कर लेते तो। Thanks for watching my video. मेरी वीडियो को देखते रहें और आपको aadhaar card से जुड़ी और ऑनलाइन से जुड़ी जितनी भी वीडियोस है वो सब आपको मिलती रहेगी। इसलिए सबसे पहले मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें ताकि आपको डायरेक्टली नोटिफिकेशन रिसीव हो जाए। Thanks for watching my video.